Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY. आज के इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को बताने वाले हैं एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक।
आज के इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को class 12th English के 20 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक, यानी आपको सिर्फ 20 टॉपिक व ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताएंगे जो आप सिर्फ 20 टॉपिक को तैयार कर लेंगे तो आपका बोर्ड एग्जाम में इंग्लिश में 100 में 100 पूरे नंबर आएंगे। तो वो कौन से टॉपिक है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जैसा कि ये आपका न्यू सिलेबस पे आधारित है। आप सभी लोगों के कमेंट्स भी आ रहे थे क्योंकि हमने इंग्लिश के कई इंपॉर्टेंट वीडियो आपको प्रोवाइड कराया, जैसे कि आपके लॉन्ग क्वेश्चन कैसे याद करने की ट्रिक और, और आपके इंग्लिश में पास होने की ट्रिक, ठीक है। आपको कई मॉडल पेपर इंग्लिश के और भी कई सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट टॉपिक को हमने बताया, जिसमें आप सभी लोगों के कमेंट्स आए थे कि मैम इंग्लिश के भी इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बताइए। तो यहाँ पे देखिए हम आज के इस वीडियो में लाए हुए आपको 20 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक इंग्लिश के, सिर्फ आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको 20 टॉपिक को तैयार कर लेना है, आपके बोर्ड एग्जाम में 100 में 100 पूरे नंबर आएंगे। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ आपको मात्र इस टॉपिक जो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, आपको सिर्फ वही टॉपिक को पढ़ लेना है, याद कर लेना है, आपका पूरे के पूरे 100 नंबर आएंगे बोर्ड परीक्षा में, पक्का यही आएगा, ठीक है। आपको हम 100% गारंटी दे रहे हैं कि इससे बाहर कुछ भी नहीं आ सकता, सिर्फ आप 20 टॉपिक को पढ़ लीजिए। तो आपको सबसे पहले कर देना है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, और अगर वीडियो पसंद आएगी तब आप एक छोटी सी प्यारी सी कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, और वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको हमारे एक एक टॉपिक के बारे में पता चलेगा और आप समझ पाएंगे। क्योंकि इस वीडियो में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि आपको प्रोज के कौन से चैप्टर को तैयार कर लेना है, यानी वो कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें से आपके 60 क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, और आपको कौन से सेंट्रल आइडिया को याद करना है, सिर्फ कौन से सेंट्रल आइडिया को पढ़ना है जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, और आपके सप्लीमेंट्री में से क्या-क्या आएंगे, कौन से लेसन को आपको पढ़ना है, सभी टॉपिक के बारे में, आपके ग्रामर के बारे में, यानी ग्रामर से आप क्या पढ़ेंगे, कितने पढ़ेंगे कि आपका जो बोर्ड एग्जाम है उसमें इंग्लिश में 100 में 100 पूरे नंबर आएंगे। तो इसलिए आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो ये आपका सेक्शन ए, यानी सेक्शन ए है जो वो रीडिंग है, ठीक है। सेक्शन ए में क्या है, रीडिंग है। तो इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है, यहाँ पे देखिए पहली जो टॉपिक रहा वो रहा कि वन लॉन्ग पैसेज, यानी जो आपके बोर्ड एग्जाम में इंग्लिश में पहली जो टॉपिक आएगी, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है 20 टॉपिक में से पहला जो टॉपिक है वो है कि वन लॉन्ग पैसेज, यानी एक लंबा सा पैसेज आएगा, जैसा कि हमने आपको बताया मॉडल पेपर में। अगर आप हमारी मॉडल पेपर देखेंगे तो आपको पता चल गया होगा कि ये कैसा पैसेज है। 15 नंबर के टोटल आते हैं। कितने नंबर के आते हैं, 15 नंबर के आते हैं। तो इसमें क्या-क्या होते हैं, तो आपको देखिए पैसेज, एक लंबा सा पैसेज दिया होगा, चार पार्ट में, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना हो, उसी पैसेज को पढ़ करके उसमें four short answer type question, यानी आपको चार क्वेश्चन दिए रहेंगे जिसको आपको पढ़कर पैसेज को ही उसी में से उसका क्या लिखना होगा, आंसर लिखना होगा। तो इसमें अगर आप इतना करोगे तो आपको इसमें कितना मिलेगा, बारह नंबर मिलेंगे। कितने नंबर मिलेंगे, बारह नंबर मिलेंगे। तो यहाँ से आप बारह नंबर इसमें आपको मिल जाएंगे। फिर उसके बाद नीचे आपको इसी क्वेश्चन में यानी कि इसी लॉन्ग पैसेज को ही पढ़कर आप वोकाबुलरी करेंगे तो यहाँ पे आपको थ्री वोकाबुलरी दिया रहेगा, ठीक है, जो कि थ्री वोकाबुलरी क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके तीन नंबर के रहेंगे, यानी ये इसमें क्या रहेगा, खाली स्थान रहेगा, ठीक है। तो आपको खाली स्थान करने होंगे जो कि तीन रहेंगे, तीन नंबर के एक एक नंबर के होंगे, यानी कि टोटल कितने नंबर हो गए, पंद्रह नंबर हो गए, बारह यहाँ पे, तीन यहाँ पे। तो आपको पहला इसको तैयार करना है। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि जो आपके लेसन है प्रोज के, ठीक है, उनके आपको जो कहानियाँ हैं उनको पढ़ना होगा, उनके जो सेंटेंस है यानी उसमें जो, जो भी वर्ड आ रहे हैं उसको याद रखना होगा, ऐसे कि आप पहचान लेंगे कि ये पैसेज किस पार्ट से है और कहाँ से, और इनके क्वेश्चनों का आंसर आप आसानी से लिख पाएंगे। फिर उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट आ गया सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपको राइटिंग होती है, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या करना है, यानी कौन से टॉपिक को याद रखने हैं जो कि हमारे बीस इंपॉर्टेंट टॉपिक में से। पहला है आर्टिकल राइटिंग, आपका आएगा आर्टिकल राइटिंग, ठीक है। यह है दूसरा टॉपिक जो है आर्टिकल राइटिंग। इसमें आपको किस तरह के आएंगे, जैसे कि यहाँ पे ये तीन प्रकार से आते हैं, ठीक है। पहला है डिस्क्रिप्टिव, ठीक है, पहला क्या है डिस्क्रिप्टिव है, दूसरा है आर्गुमेंटेटिव और तीसरा जो है वो ऑटोबायोग्राफिकल है, ठीक है। तीन प्रकार के आपको आर्टिकल्स लिखने होते हैं। किस तरह लिखने होते हैं, अगर आपको इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कि आर्टिकल को ट्रिक से कैसे लिखे, यानी कि बिना अगर आपको इंग्लिश पढ़ने लिखने कुछ भी नहीं आता फिर भी आप आर्टिकल्स को कैसे लिखेंगे ट्रिक से, अगर इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और इस टॉपिक पे भी वीडियो आपको चाहिए कि आर्टिकल को कैसे लिखे तो इस टॉपिक पे भी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आप सभी लोगों को वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो ये जो आर्टिकल वाला यानी कि जो आर्टिकल राइटिंग है ये आपके बोर्ड एग्जाम में बीस मार्क्स के आते हैं। कितने नंबर के, बीस नंबर के आते हैं। तो पहला जो हो गया वो आर्टिकल हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है यानी कि इसी में जो है यानी ये आर्टिकल और दूसरा क्या है लेटर, ठीक है। लेटर और आर्टिकल्स दोनों मिला के कितने हैं, बीस नंबर के हैं, ठीक है। ये जो लेटर है ये दस नंबर का है और आर्टिकल कितने हैं, दस नंबर के हैं, ठीक है। दोनों मिला करके ये बीस नंबर है आपका। तो यहाँ पे आर्टिकल दस नंबर के, अब लेटर आ गए। लेटर दस नंबर का आता है। लेटर पे आप किस तरह के लेटर आएंगे, तो जैसे पहला जैसे आपका एडिटर टाइप का आ गया, ठीक है। एडिटर यानी कि ताजमहल कब बना, कैसे बना, किसने बनवाया, ठीक है, ऐतिहासिक किसी हिस्ट्रिकल। और जैसे नेक्स्ट है आपका कंप्लेन पे आ जाएगा, कंप्लेन लेटर, यानी कि आप कोई किसी चीज़ पे कंप्लेन करना चाहते हैं, ठीक है, कहीं भी कंप्लेन करना चाहते हैं तो इस तरीके से आपका लेटर यानी जो टाइप्स होते हैं इसी टाइप के आएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट, फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो है वो सेक्शन सी ग्रामर। पहले आपका सेक्शन ए और सेक्शन बी ही होता था। सेक्शन ए में आपका प्रोस्पेक्टरी, सप्लीमेंट्री वगैरह आते थे और जो सेक्शन सी बी रहता था उसमें ग्रामर आता था। अब क्या है कि ये चार सेक्शन में बढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे सेक्शन सी जो है वो ग्रामर है। इसमें आपको कौन-कौन से टॉपिक आपको याद रखने हैं, कर लेने हैं, एक्सरसाइज वगैरह कर लेना, याद कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, यानी कि जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन होते हैं, क्या होते हैं नरेशन, यानी आपको नरेशन जो होता है, नरेशन का जो पार्ट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होता है आपको कंप्लीट कर लेना है। इसको आपको क्या करना होगा कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट का अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बताइए। वैसे भी हमारे चैनल पर डायरेक्ट इनडायरेक्ट के भी वीडियो कई इंपॉर्टेंट है, उसको आप लोग तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपको मॉडल पेपर सॉल्व करना होगा, ठीक है, और आपको एक्सरसाइज करना होगा अपने बुक के। तो इससे आप करोगे तभी आपको क्या होगा, ये तैयार हो जाएंगे। ये देखिए याद करने वाला नहीं है, आप लोग एक्सरसाइज करेंगे तो इसके रूल भी आपके दिमाग में याद हो जाएंगे और आपके प्रैक्टिस भी हो जाएंगे। तो पहला तो ये रहा। फिर उसके बाद दूसरा जो है वो सिंथेसिस है। दूसरा क्या है, सिंथेसिस। इसमें भी आपको यही एक्सरसाइज ही करना होगा, एक्सरसाइज आप करेंगे तभी आपका तैयार हो जाएगा। फिर नेक्स्ट जो है वो है ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन को भी आपको तैयार कर लेना है, इसके एक्सरसाइज वगैरह कर लेने हैं। सेंटेक्स आपको तैयार कर लेने हैं। सेंटेक्स नेक्स्ट क्या है, सेंटेक्स। सेंटेक्स में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आप लोग सेंटेक्स को बहुत ही अच्छे से तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट जो है वो एडियम्स एंड फ्रेजेस है, आपको इसको भी तैयार कर लेना है, ठीक है। एडियम्स एंड फ्रेजेस को आप क्या किए, अगर आप 10 तैयार कर लिए ना तो आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर एडियम्स एंड फ्रेजेस 10 अगर आप तैयार कर लिए तो इसमें से ज़रूर फंसेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट एडियम्स फ्रेजेस आप तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट जो रहा वो सिनोनिम्स रहा। ये जो ग्रामर होते हैं ये आपके बोर्ड एग्जाम में, यानी कि जो ग्रामर का पार्ट होता है, यानी ये पूरे जितने भी हमने बताया टॉपिक, ये पूरे 25 नंबर में आएंगे। कितने नंबर में, 25। जितने हमने बताया, नरेशन को बताया, ठीक है, सिंथेसिस को बताया, ट्रांसफॉर्मेशन को, सेंटेक्स को, और यहाँ पे एडियम्स एंड फ्रेजेस को, फिर उसके बाद सिनोनिम्स को आपको इसमें भी 10, 15, 15 सिनोनिम्स आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट, यानी कि आप पिछले भी मॉडल पेपर तैयार कर लीजिए और पिछले कई सालों यानी 2-3 सालों के पेपर को आप सॉल्व कर लीजिए, उसमें से आपको जो भी सिनोनिम्स है उसको तैयार कर लीजिए। 15 आपको बोर्ड एग्जाम में 15 तैयार कर लेंगे तो पक्का है कि ज़रूर आ जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है वो एंटोनिम्स है, इसमें भी आपको क्या करना होगा, इसमें भी आप लोग 15 तैयार कर लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, इसमें भी आपको क्या करना होगा कि इसमें भी आप लोग 20 तैयार कर लीजिए, लगभग 20 तैयार कर लीजिए इंपॉर्टेंट, उसमें से आपका एक ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। इसमें से 20 तैयार कर लिए तो वो आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है वो होमोफोन्स है, इसमें भी आपको 15 याद कर लेने हैं, 15 याद कर लोगे आप लोग तो उसमें से आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखिए जो है वो इसमें आ गया ट्रांसलेशन करने के लिए, translation from Hindi to English, ठीक है। ये जो होता है ये 7 या 8, ठीक है, 7 8 जो होते हैं इसमें सेंटेंस होते हैं, सेंटेंसेस होते हैं, उसको आपको क्या करना होगा, बनाना होता है, ठीक है। आपको अगर translation from Hindi to English नहीं आता तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इस पे वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो यहाँ पे ट्रांसलेशन आपको क्या करना होगा, इसमें ग्रामर वगैरह के रूल को याद करना होगा और ग्रामर के रूल को अगर आप सही लगाएंगे तो आपका सेंटेंस यानी कि जो वर्ड होंगे वो रॉन्ग भी हो जाएंगे, फिर भी आपको क्या होगा कि नंबर मिलेगा। तो आपको ट्रांसलेशन तैयार कर लेना, ट्रांसलेशन हिंदी टू इंग्लिश आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। क्योंकि ये जो होता है ये आपके बोर्ड एग्जाम में 5 नंबर के आते हैं और जितने भी ग्रामर थे वो कितने रहेंगे, 20 रहेंगे, यानी कि 20 ये 5 ये, टोटल कितने 25, 25 नंबर में ये आपके आते हैं। फिर उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है वो है सेक्शन डी यानी कि लिटरेचर। इसमें आपको प्रोज आ गया, ठीक है। इसमें जैसे फ्लेमिंगो के दो होते हैं, प्रोज पोएट्री और एक विस्टास होता है, उसका सप्लीमेंट्री होता है। तो इसमें फ्लेमिंगो में आपको प्रोज का, प्रोज का पहला जो यानी कि इसमें क्या आता है वो होता है कि two short answer type question. आपका इसमें कौन से लेसन को तैयार कर लेना है इंपॉर्टेंट, इसमें हम आपको बताएंगे जिसके आपको 60 आंसर आएगा, जिसमें से वो है पहला जैसे आ गया the last lesson, ठीक है। पहला क्या है, the last lesson है, इसके आपको 60 क्वेश्चन आंसर को तैयार कर लेना है, क्योंकि ये जो पार्ट है वेरी इंपॉर्टेंट है और इससे ज़रूर 100% गारंटी आपको दे रहे हैं कि इसमें से ज़रूर आपके 60 क्वेश्चन अगर आप तैयार कर लिए तो आपका आएगा। ये जो आता है यानी कि इसमें से दो आएंगे। इसमें देखिए ये जो आता है ये चार प्लस चार यानी कि 8 नंबर का, ठीक है, क्योंकि इसमें जो होता है two short answer type question इन दो होते हैं, पहला आप सिर्फ करोगे तो 4 नंबर, दो करेंगे तो 8 नंबर। तो यहाँ पे आपको 8 नंबर है। 8 नंबर में आपको क्या-क्या तैयार कर लेना है, पहला हमने बताया the last lesson का तैयार कर लेना है और दूसरा लॉस्ट स्प्रिंग, ठीक है, जो लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर है इसको आपके सभी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को तैयार कर लेना है, इंपॉर्टेंट। और वाटर, ठीक है, डीप वाटर के भी आप लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को तैयार कर लीजिए।
नेक्स्ट जो टॉपिक रहा वो one long answer type question, यानी कि जो आपका प्रोज होता है उसमें से आपके एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है, ठीक है, दो आएंगे लेकिन सिर्फ आपको एक ही उसमें से करना है। तो उसमें आपको जो one long answer type question यानी ये किस इंपॉर्टेंट चैप्टर से आएंगे प्रोज के, तो वो रहे ये तीन चैप्टर जो हमने आपको पहले ही बताया, ठीक है। इनके साठ क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन दोनों आप लोग तैयार कर लीजिएगा। लॉन्ग क्वेश्चन जो होगा वो सात नंबर का आएगा, यानी कि दो रहेगा, सिर्फ आपको एक करेंगे, सात नंबर का रहेगा, और जो साठ रहेगा वो आठ नंबर का रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक रहा वो पोएट्री, यानी पोएट्री में आपको क्या-क्या पढ़ना है। पोएट्री में जैसे आपका स्टेंजा आता है और सेंट्रल आइडिया, तो आपको को-, किस पार्ट का स्टेंजा यानी पढ़ना है, ठीक है। पैसेज जो पोएम आते हैं उसके आंसर लिखने होते हैं, जैसा कि मॉडल पेपर में हमने आपको बताया था। अगर नहीं देखे मॉडल पेपर तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कौन से इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया को आपको तैयार करना है और कौन से स्टेंजा को पढ़ना है। तो यहाँ पे देखिए इसमें जो होता है वो थ्री वेरी शॉर्ट यानी बहुत ही छोटा क्वेश्चन रहेगा, उसका आंसर लिखना होगा। Three very short answer type question या स्टेंजा आपको करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको पहला पार्ट यानी जो आपको कौन से लेसन को तैयार कर लेना है जिससे कि आपके स्टेंजा बोर्ड एग्जाम में आएंगे। तो पहला रहा my mother at sixty six, ठीक है। आपको इस लेसन के सभी पोएम को तैयार कर लेना है जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे। और फिर उसके बाद नेक्स्ट जो रहा ए थिंग ऑफ ब्यूटी, ठीक है, इसको भी आप तैयार कर लेना है। इसके सभी पोएम को आप तैयार कर लीजिए, यही इसके स्टेंजा लिखने के लिए आएगा। और इसके नीचे आपको थ्री वेरी शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे जिसका आपको आंसर लिखना होगा। ये तीन क्वेश्चन रहेंगे, दो दो नंबर के रहेंगे, आपको छः नंबर यहाँ से प्राप्त होगा इस पोएट्री के साठ क्वेश्चन से। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो रहा वो सेंट्रल आइडिया रहा। सेंट्रल आइडिया में हम आपको बताएंगे कि कौन से सेंट्रल आइडिया को आपको तैयार करना है, क्योंकि सेंट्रल आइडिया जो होता है वो आपके बोर्ड एग्जाम में तीन आता है जिसमें से सिर्फ आपको एक करने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो ये उसके बाद सेंट्रल आइडिया जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, यानी कि सेंट्रल आइडिया जो कितने नंबर का आएगा वो चार नंबर का आएगा। सेंट्रल आइडिया कितने नंबर का आएगा, चार नंबर का। तो इसमें आपको कौन कौन से सेंट्रल आइडिया को तैयार कर लेने हैं, इसमें देखिए पहला जो रहा वो my mother at sixty six, इसके सेंट्रल आइडिया को आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगर आपको सेंट्रल आइडिया नहीं लिखने आता तो किस तरह ट्रिक से लिखेंगे, अगर इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा कीपिंग क्यूट, ठीक है, इसको आपको कीपिंग क्यूट के सेंट्रल आइडिया को आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट अगर इस दो सेंट्रल आइडिया को आप तैयार कर लिए तो आपके बोर्ड एग्जाम में एक सेंट्रल आइडिया ज़रूर आएगा, तो आप आसानी से उसके बारे में लिख सकते हैं। और चार नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं यहाँ से। फिर नेक्स्ट जो टॉपिक रहा वो सप्लीमेंट्री का रहा आपका। तो इसमें आपको क्या आता है, तो इसमें देखिए two short answer type question आता है। इसमें से आपको दो शॉर्ट आंसर आएंगे और एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है। तो इसमें से आपको किस लेसन को तैयार कर लेना है जिसमें से आपके साठ आंसर आएंगे। तो इसमें से देखिए आपको है the third level, इस चैप्टर को आपको इस चैप्टर के साठ आंसर इंपॉर्टेंट को तैयार कर लेना है। इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, सिर्फ आप इतना तैयार कर लीजिए। फिर उसके बाद एक है the enemy, ठीक है, आपको the enemy को तैयार कर लेना है, इसके साठ क्वेश्चन आंसर को तैयार कर लेना है। और थर्ड जो है वो journey to the end of the earth, यानी ये जो चैप्टर है ये तीनों वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इन तीनों के साठ आंसर को आप लोग तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट टॉपिक जो उन्नीसवां रहा वो रहा वन लॉन्ग आंसर, यानी कि इसमें जो सप्लीमेंट्री इसमें से आपके लॉन्ग आंसर भी आते हैं, क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो इसमें से भी आपको इम्पोर्टेंट चैप्टर याद करने होंगे। तो वो ये तीनों चैप्टर है जिसको आप लोग इससे साठ और लॉन्ग दोनों तैयार कर लीजिए, तीनों चैप्टर। तो ये जो सप्लीमेंट्री का क्वेश्चन है यानी कि इसमें टू शॉर्ट आंसर आएगा तो वो चार प्लस चार का आएगा, ठीक है, आठ नंबर का ये आएगा। और यहाँ पे जो लॉन्ग क्वेश्चन इसका आएगा वो सात नंबर का आएगा, यानी जो आपके बोर्ड एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो चौदह नंबर का आता है, ठीक है। अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन आंसर नहीं लिखने आता है तो आप लोग ट्रिक से किस तरह लिखेंगे कि पास हो जाएंगे, आप लोग हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है वहाँ से जाकर देख सकते हैं। लास्ट टॉपिक बीस रहा, जिसमें से आपको क्या करना होगा कि सेक्शन सी जो ग्रामर है उसमें पिछले तीन ईयर्स यानी पिछले तीन सालों के आपको मॉडल पेपर का प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है, जिससे आपको क्या होगा कि आपको रूल्स भी याद हो जाएंगे ग्रामर के सभी एक्सरसाइज करने से और आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिए। ये रहा हमारा लास्ट टॉपिक। तो ये रहे हमारे class 12th English के 20 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक, जिसको अगर आप सिर्फ इतना तैयार कर लिए तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में 100% गारंटी है कि 100 में 100 पूरा नंबर लाएंगे। सिर्फ आप 20 टॉपिक को तैयार कर लीजिए। तो आप लोग इसी तरह के और भी वीडियो आपको किसी भी सब्जेक्ट के चाहिए तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, हमारे इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी स्ट्रगल से ये वीडियो बनाया गया, व्यूज बहुत ही कम आते हैं वीडियो पे, इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कर दिया करिए। और हाँ, एक हमारी सेकंड चैनल है करेक्ट शिक्षा यूट्यूब चैनल, आप लोग उसको भी सब्सक्राइब कर लें। और एक टेक्निकल लवली यूट्यूब चैनल है, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और इसी तरह ट्रिक और टिप्स हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल पे ऑल सब्जेक्ट के हैं, जैसे कि आपको इंग्लिश में पास होने की ट्रिक, हिंदी की संपूर्ण तैयारी हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल पे कराई गई है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और जैसे लॉन्ग क्वेश्चन लिखने की ट्रिक, ठीक है, विभक्ति वगैरह जो भी हिंदी के ट्रिक है इंपॉर्टेंट, सभी इंपॉर्टेंट ट्रिक के वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है। तो आप।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट करना बिल्कुल ना भूले। Thank you, all the very best, bye bye.